Hello friends, I am Ishwar, welcome to English Talk channel. आज की क्लास में हम बात करेंगे दोस्तों एक और महत्वपूर्ण शब्द however. However English language का एक बड़ा कॉमन वर्ड है दोस्तों, जो नॉर्मली बोलचाल की लैंग्वेज में इसका प्रयोग बहुत ज़्यादा किया जाता है। However का अर्थ होता है दोस्तों फिर भी, तब भी, जैसे भी, किसी भी तरह से। इसके इंग्लिश में भी कुछ सिमिलर वर्ड हैं दोस्तों, anyhow, yet, but, nevertheless, ये इसी के कुछ कॉमन वर्ड हैं दोस्तों। However शब्द का प्रयोग जो करने के लिए सिर्फ एक बात याद रखना है दोस्तों, इसमें दो अपोजिट बातों को आपस में जोड़ा जाता है। अपोजिट बातों से मतलब ये है दोस्तों, जैसे एक सेंटेंस है यहाँ पर, they did not work hard, they did not work hard, उन्होंने कठिन परिश्रम नहीं किया। एक सेंटेंस यहाँ पर है दोस्तों, दे गॉट सक्सेस, वे सफल हो गए। सो दोस्तों ये दो बातें जो हैं दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने कहा कि they did not work hard, उन्होंने कठिन परिश्रम नहीं किया। फिर यहाँ पर हम कह रहे हैं कि दे गॉट सक्सेस, वे सफल हो गए। यानी ये दो अपोजिट तरह की बातें हुई, तो इन दो अपोजिट बातों को जिनके अर्थ एक दूसरे के विपरीत हैं, दो विपरीत बातों को जोड़ने के लिए बस however का प्रयोग किया जाता है। तो जब इन दो विपरीत बातों को हमें जोड़ना होगा तो हमारा कंप्लीट सेंटेंस होगा they did not work hard however they got success, they did not work hard however they got success. Next example लेते हैं दोस्तों, दे वर्कड हार्ड। यहां पर देखें दोस्तों, दे वर्कड हार्ड, उन्होंने कठिन परिश्रम किया। सेकंड सेंटेंस है दे फेल्ड, वे फेल हो गए, वे असफल हो गए। आप देख रहे हैं दोस्तों दोनों बातें एक दूसरे के विपरीत हैं, दोनों बातें एक दूसरे के अपोजिट हैं, क्योंकि यहाँ पर कठिन परिश्रम किया गया लेकिन फेल हो गए। तो इन सेंटेंस को जोड़ने के लिए चूंकि ये विपरीत अर्थ वाले शब्द हैं, सेंटेंस हैं, तो हमें कहना पड़ेगा they work hard however they failed, they worked hard however they failed. उन्होंने कठिन परिश्रम किया फिर भी इसके बावजूद भी वे फेल हो गए। इस तरह के सेंटेंस को जोड़ने के लिए दोस्तों हम एनी how, eight या but का प्रयोग भी कर सकते हैं। They worked hard but they failed, they worked hard nevertheless they failed. और एग्जाम्पल लेते हैं दोस्तों, the movie was short it was good. अब यहाँ पर दो अपोजिट तरह की बातें हैं दोस्तों, एक विपरीत तरह की बातें हैं कि मूवी जो थी वो छोटी थी, it was good अच्छी थी, छोटी थी लेकिन अच्छी थी, तो हम कहेंगे the movie was very short however it was good. हालांकि मूवी बहुत छोटी थी फिर भी वह अच्छी थी, ये इसका अर्थ होगा दोस्तों। The movie was very short nevertheless it was good, इसके बावजूद भी ये अच्छी थी। The movie was very short yet it was good, the movie was very short still it was good, तब भी ये अच्छी थी। The movie was very short anyhow it was good.
They had no time, उनके पास टाइम नहीं था। They helped us, दो विपरीत बातें हैं दोस्तों, हालांकि उनके पास टाइम नहीं था, उन्होंने हमारी मदद की। तो हम इसको क्या कहेंगे दोस्तों? They had no time however they helped us. They had no time however they helped us. उनके पास समय नहीं था, फिर भी या इसके बावजूद भी उन्होंने हमारी मदद की। लास्ट सेंटेंस है दोस्तों, the product got good reviews. एक प्रोडक्ट है, उस प्रोडक्ट को अच्छे रिव्यूज मिले, लोगों ने उसको पसंद किया। The product got good reviews however it is costly. हालांकि ये महंगा है, प्रोडक्ट काफ़ी महंगा है, महंगा होने के बावजूद भी प्रोडक्ट को लोगों ने अच्छे रिव्यूज दिए। तो हम सेंटेंस क्या कहेंगे दोस्तों? The product got good reviews however it is costly, anyhow it is costly, yet it is costly, but it is costly, still it is costly. So दोस्तों बड़ा आसान है however का प्रयोग करना। The product got good reviews however it is costly. So दोस्तों कैसी लगी आपको ये क्लास? However से रिलेटेड सेंटेंस बनाइए दोस्तों, एक दो सेंटेंस कमेंट बॉक्स में भी जरूर लिखिए, और इससे रिलेटेड कोई डाउट है तो वो भी लिखिए। क्लास पसंद आई हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, और आप किन टॉपिक्स पर वीडियो देखना पसंद करेंगे दोस्तों उन टॉपिक्स के नाम भी लिखिए, ताकि आपके पसंद के अनुसार ही टॉपिक लेकर के आगे की वीडियो बनाए जा सकें। Thank you very much.